गाइस हम लोग डिस्कस करेंगे budget सत्र के बारे में, budget session के बारे में पार्लियामेंट के। मैं फिर से रिपीट कर देता हूं, budget पर अभी हम लोग डिस्कस नहीं कर रहे, उस पर अपन सेपरेटली डिस्कस करेंगे। अभी हम डिस्कस कर रहे हैं budget session के ऊपर। सबसे पहले तो आप लोग के लिए एक सवाल है, नीचे कमेंट बॉक्स पर इसका आंसर लिखकर बताएं कि हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में budget वर्ड मेंशन्ड है कि नहीं है, और हमारे पार्लियामेंट के टोटल कितने सेशन होते हैं, क्या जितने भी होते हैं उसका आंसर लिखकर बताओ, और कौन से कौन से होते हैं उसका क्या नाम है। उनमें से एक budget session हम लोग को देखने को मिल रहा है ऑब्वियसली, तो क्या इन सेशनों के बारे में कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है कि नहीं, बताओ नीचे कमेंट बॉक्स पर इस चीज का आंसर लिखकर बताओ। तो गाइस सबसे पहली चीज तो अभी आप जानते हैं budget session चल रहा है। budget session में सबसे यानी कि शुरुआत जो होती है budget session की, तो उस समय सेशन में ऑनरेबल प्रेसिडेंट दोनों हाउसेस को एड्रेस करते हैं। तो सत्र की शुरुआत में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद संसद के केंद्रीय कक्ष सेंट्रल हॉल में दोनों सदनों को संबोधित करते हैं, और इन्होंने किया है भी रिसेंटली, राइट, दोनों हाउसेस को एड्रेस किया है। इकोनॉमिक सर्वे 2021 और 2022 का प्रेजेंट हुआ हमारे, हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण जी के द्वारा, और budget जो है वो 11 बजे जो है वो प्रेजेंट हुआ next day, right, economic survey के नेक्स्ट डे budget जो है वो प्रेजेंट हुआ 11 बजे। और ये दो दिन जो थे इकोनॉमिक सर्वे वाले और budget वाले, यानी कि जिस दिन budget प्रेजेंट हुआ, तो इन दोनों दिनों में जीरो आवर और क्वेश्चन आवर नहीं हुआ। तो आप मुझे बताएंगे नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर कि ये जीरो आवर और क्वेश्चन आवर क्या है, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, क्या होता है इस जीरो आवर और क्वेश्चन आवर में, बताओ। इसके अलावा जो पहला पार्ट हम लोग को सेशन का देखने को मिला, right, after presentation of budget, budget के प्रेजेंट करने के बाद पहला पार्ट जो हम लोग को देखने को मिला है, budget पेश करने के बाद सत्र के पहले भाग के दौरान अलग-अलग कार्य हम लोग को, वेरियस बिजनेसेस हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि questions, private members business, discussion on motion of thanks, general discussion on union budget, मतलब प्रश्न, गैर सरकारी सदस्यों के कार्य, धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा, केंद्रीय budget पर सामान्य चर्चा आदि के लिए 40 घंटे का सामान्य समय निर्धारित होता है, 40 आवर्स। मतलब budget एक बार प्रेजेंट हो गया तो उसके बाद पूरे उस budget के डिस्कशन के लिए 40 आवर्स आप ये मान के चलो, और दूसरे जो बिजनेसेस होते हैं इसी सेशन के दौरान 40 आवर्स जो है वो निर्धारित किए जाते हैं कि आप 40 आवर्स के दौरान जो है वो पूरी प्रोसीडिंग जो है वो फिनिश करेंगे। ये जनरली हम लोग को एक देखने को मिलता है, तो ये फैक्ट थोड़ा सा ध्यान में रखना। और कॉन्स्टिट्यूशन में पार्लियामेंट के सेशंस के बारे में क्या बात लिखी गई है, यानी कि संसद सत्रों से संबंधित संवैधानिक प्रावधान क्या है, तो आर्टिकल 85 अनुच्छेद 85 ध्यान में रखना। इसमें क्लियरली मेंशन है कि there should not be a gap of more than 6 months between two session of parliament. अगर आपके पास क्वेश्चन आ जाए अगर आपके पास क्वेश्चन आ जाए कि कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग मिनिमम कितने सेशन एक साल में या फिर बारह महीने में होने चाहिए, तो दो सेशन तो ये चीज मेंशन्ड है, क्योंकि छह महीने से ज्यादा का गैप, अ, जो है वो दो सेशन के बीच में नहीं होना चाहिए, राइट। तो इसका मतलब साफ है कि एक साल में दो सेशन की मिनिमम, अ, रिक्वायरमेंट जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन ने प्रस्तुत कर दी है। और हालाँकि कॉन्स्टिट्यूशन ने कोई भी चीज स्पेसिफाई नहीं की है कि कितने दिन के लिए पार्लियामेंट की मीटिंग होगी, कुछ स्पेसिफाई नहीं किया, बस उसने एक ही चीज मेंशन कर दी है आर्टिकल 85 के तहत कि छह महीने से ज्यादा गैप जो है वो दो सेशन के बीच में नहीं होना चाहिए, राइट। मतलब कि साफ यह है कि एक साल में बारह महीने होते हैं और छह छह महीने मतलब दो सेशन इस बीच में जो है वो कंडक्ट करनी ही है, है ना। और मैक्सिमम इंटरवल जो है वो दो सेशन का छह महीने से ज्यादा नहीं होना चाहिए, मतलब it is mandatory for the parliament to meet at least twice in a year. इसका मतलब यह है कि एक वर्ष में कम से कम दो बार संसद की बैठक होना अनिवार्य है। तो याद रखना कि अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन मिनिमम कितने, कितनी बैठक होनी चाहिए, अ, उसके बारे में क्या मेंशन है, तो डायरेक्टली मेंशन नहीं है, इनडायरेक्टली मेंशन है आर्टिकल 85 के तहत, ठीक है। तो ये चीज आप थोड़ा सा ध्यान में रखना, क्लियरली कहीं पर भी ये नहीं लिखा कि दो सेशन होने चाहिए मिनिमम, बस ये चीज लिख दिया है कि दो सेशन के बीच में छह महीने से ज्यादा का गैप नहीं होना चाहिए। तो लिखा यह है छह महीने से ज्यादा का गैप, बट समझने के लिए ये आप ध्यान में रखना कि ये मैंडेटरी है पार्लियामेंट के लिए कि वो एटलीस्ट दो बार मिले एक साल में, राइट। और हमारे इंडिया के अंदर budget की प्रक्रिया के बारे में कहां पर क्या चीज लिखी है, तो लोकसभा में budget पेश करने और उसे पारित करने की प्रक्रिया, जो प्रोसीजर्स हैं budget को प्रेजेंट करने का और budget को पास करने का लोकसभा के द्वारा, तो उस प्रोसीजर के बारे में आर्टिकल 112 टू 117 में मेंशन है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के। तो भारत के संविधान में प्रोसेस मेंशन है कि budget जो है वो किस प्रकार से, अ, जो है वो, अ, प्रो-, उसकी प्रोसीजर जो है वो किस टाइप से होगी। और इवन हम लोग को देखने को मिलता है कि लोकसभा का rules of procedure and conduct of business जो हम लोग को देखने को मिलता है कि लोकसभा की प्रक्रिया और कार्य संचालन नियम जो है, rules of procedure and conduct of business in Lok Sabha, इसके नियम 204 से 221 के बीच में और लोकसभा अध्यक्ष के दिशा निर्देश संख्या 19 बी में निर्धारित है। और साथ ही साथ 331 ई जो रूल्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, अ, लोकसभा के, तो उसके अंदर budget को कैसे प्रेजेंट करना है, कैसे पास करना है, उसके पूरे प्रोसीजर मेंशन्ड है। तो सिंपल शब्दों में मैं अगर आपको समझाऊं तो budget को प्रेजेंट और पास करने की जो प्रोसीजर बताई गई है वो कॉन्स्टिट्यूशन में भी बताई गई है, लोकसभा के रूल्स में भी बताई गई है, इवन जो स्पीकर के जो डायरेक्शन जो हम लोग को देखने को मिलते हैं दिशा निर्देश से रिलेटेड जो रूल्स हैं, तो उसमें भी ये चीज जो है वो मेंशन्ड है। तो बस इतना सिंपल सी चीज ही आप थोड़ी सी ध्यान में रखिएगा।
और budget जो है गाइस वो छह स्टेजेस से होकर गुजरती है। This is very important point. Presentation of budget, right, budget की प्रस्तुति पहली स्टेज, दूसरी स्टेज जनरल डिस्कशन सामान्य चर्चा होती है, तीसरी स्टेज डिपार्टमेंटल कमिटीज जो है वो स्क्रूटनी करती हैं, विभागीय समितियों द्वारा जांच की जाती है। फिर voting on demands for grant, अनुदान मांगों पर मतदान होता है। फिर एप्रोप्रिएशन बिल पास होता है, विनियोग विधेयक पारित होता है और फिर फाइनेंस बिल जो है वो पारित होता है, वित्त विधेयक पारित होता है। तो ऐसी छह स्टेज से होकर budget गुजरता है, याद रखनी है आपको। और आपको बता दें budget जो है लोकसभा पर प्रेजेंट किया जाता है, यानी कि budget प्रस्तुत कहां पर होगा, लोकसभा पर होगा, और उस दिन होगा जिस दिन ऑनरेबल प्रेसिडेंट जो है वो डायरेक्शन देंगे। तो ये पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा कि भारत में राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित तिथि पर संसद में वार्षिक वित्तीय विवरण यानी कि budget प्रस्तुत किया जाता है, राइट। एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट ये नाम है budget का, ऑफिशियल नेम budget नहीं कहीं पर भी मेंशन नहीं है, ऑफिशियली इसको एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है वो कहा जाता है। तो ये पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा। एंड इमीडिएटली जैसे ही budget प्रेजेंट होता है, तीन स्टेटमेंट्स हम लोग को fiscal responsibility and budget management act 2003 के देखने को मिलते हैं, जो कि लोकसभा पर प्रस्तुत किए जाते हैं, लोकसभा पर रखे जाते हैं। और ये तीन कौन से कौन से स्टेटमेंट है, medium term fiscal policy statement, फिर fiscal policy strategy and statement, और तीसरा मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क स्टेटमेंट। हिंदी में मध्यावधि राजकोषीय नीति वक्तव्य, राजकोषीय नीति रणनीति वक्तव्य, मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क स्टेटमेंट तीसरा, ठीक है। तो ये ऐसे तीन हम लोग को देखने को मिलते हैं कि budget के प्रेजेंट होने के बाद तीन स्टेटमेंट इस प्रकार से लोकसभा में प्रस्तुत किए जाते हैं। तो ये था गाइस पूरा budget session से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो मैंने आपको बताया, ये ध्यान में रखना है, इससे रिलेटेड डायरेक्ट क्वेश्चंस बनते हैं।